देखते देखते आ गया है सितंबर और चार महीने में साल हो जाएगा खत्म। लेकिन अगर आप अपने सरकारी नौकरी के सिलेक्शन का सपना पूरा करना चाहते हैं तो 12 से 14 सितंबर आ गया है सितंबर स्कॉलर सेल। करिए सुपरसोनिक तैयारी, जहां आपको मिलेगा अप टू 90% ऑफ एंड 33% की extra validity on all super coaching. तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए। देख।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? तो देखिए, मैं हूं आपका अपना वैभव सर। यहाँ पर आज मैं बात करने वाला हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट बातें करने वाला हूँ आप लोगों से। तो सबसे पहले तो आप क्या कीजिएगा, सबसे पहले मुझे बता दीजिएगा is audibility and visibility absolutely fine, and I hope this is absolutely fine. And secondly आप क्या कीजिएगा, आप इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर और लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ये सेशन होने वाला है खास। और साथ ही साथ जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके के रिकॉर्डेड वीडियो के नोटिफिकेशंस भी उनको मिलते रहेंगे कि कब ये रिकॉर्डेड वीडियो आता है। तो इस तरीके के रिकॉर्डेड वीडियो के नोटिफिकेशंस भी सो that उनको मिलते रहे। तो फटाफट से स्टार्ट करेंगे हम अपनी बात को। बिल्कुल छोटे तरीके से बोलना चाहूंगा यहाँ पर कि पावर ग्रिड की तरफ से आपके लिए वैकेंसीज आई हैं, ठीक है। सभी को पता है डिप्लोमा ट्रेनिंग की जो वैकेंसीज आई हैं पावर ग्रिड की तरफ से आपके लिए वैकेंसी आई है। लेकिन अगर पावर ग्रिड की तरफ से जो हम वैकेंसीज देखते हैं तो वैकेंसीज में अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो सिविल इलेक्ट्रिकल के लिए भी वैकेंसी है, काफी सारे ब्रांचेस के लिए वैकेंसी है। बट मेनली मोटे मोटे तौर पर मैं आपसे बात करना चाहूंगा जो सिविल इंजीनियरिंग के बारे में बात करना चाहूंगा। अगर मैं देखूं यहां पर कि जो सिलेक्शन प्रोसेस है तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, ऐसा बच्चों के मन में डाउट आ रहा है कि सर ये सारी चीजें जो हैं वो क्या होने वाली हैं। तो ये डाउट को क्लियर करने की बात कर रहा हूं। सिलेक्शन प्रोसेस को समझ लेते हैं सबसे पहले कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका एक रिटन एग्जामिनेशन होने वाला है और इस रिटन एग्जामिनेशन में दो पार्ट होने वाले हैं। पार्ट वन जो आपका टेक्निकल पार्ट रहेगा और पार्ट टू जो रहेगा वो आपका जनरल पार्ट रहने वाला है, जो कि सभी ब्रांचेस के लिए ऑलमोस्ट कॉमन होने वाला है, ठीक है। तो अगर मैं देखूं यहां पर तो आपका पार्ट वन में टेक्निकल नॉलेज होगा जिसमें 120 क्वेश्चंस होने वाले हैं और पार्ट टू में जो हम बात करें consist of supervisory aptitude test, supervisory aptitude test रखने वाला है, जिसमें हम बात करते हैं question of vocabulary, verbal comprehension, quantitative aptitude, reasoning ability, data, data sufficiency and interpretations की बात करते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करते हैं। इन सभी पर आपके क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो टोटल मिलाकर के 170 क्वेश्चंस यहां पर आपको मिलने वाले हैं और इन 170 क्वेश्चंस की बात करेंगे तो हर एक क्वेश्चंस एक मार्क्स कैरी करेगा। टोटल 170 मार्क्स का पेपर होगा और निगेटिव मार्किंग यहां पर 1/4 रखी गई है। कितना रखी गई है भाई? 1/4 रखी गई है। दूसरी बात मैं यहां पर करना चाहूंगा, ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं यहां पर दूसरी बात जो मैं करना चाहूंगा यहां पर कि टाइम ड्यूरेशन कितना होगा सर। सो टाइम ड्यूरेशन जो निकल करके आएगा वो हमारा टोटल टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन यहां पर आपको मिलने वाला है। टोटल टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रहेगा जो आपके लिए, अगर हम बात करते हैं यहां पर एक कंडीशन लिखा हुआ है टू आवर्स ड्यूरेशन।
मतलब दो घंटे में 170 क्वेश्चंस, जिसमें से 50 जो होंगे वो रीजनिंग, एप्टीट्यूड एंड इंग्लिश के बेसिस पे निकल करके आने वाले हैं, एंड आपके 100 क्वेश्चंस, 120 क्वेश्चन जो है वो टेक्निकल एजुकेशन के होने वाले हैं। तो पेपर का लेवल समवॉट नियर अबाउट हम बात करें एसएससी या इससे थोड़ा सा ऊपर हो सकता है, थोड़ा सा ऊपर निकल करके जा सकता है। अब भाई ये चीजें तो हमें पता चलेंगी जब हम प्रीवियस ईयर पेपर को बहुत अच्छे तरीके से देख लेते हैं, ये बात समझ में आती है, है ना, या ना, या नहीं, ठीक है। तो अगर डिफरेंट वैकेंसीज यहाँ पर निकली हुई है, फॉर्म फिलिंग अभी चल रही है, तो आप फॉर्म फिलिंग करेंगे और उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर बिल्कुल तरीके से। मुझे बताइएगा कि do you need the sessions for that और नॉट, और अगर कोई भी हेल्प चाहिए डेफिनेटली इसके रिगार्डिंग बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जरूर हम उसके रिगार्डिंग आपके जो भी इनपुट होंगे उनके रिगार्डिंग हम जरूर एक्शंस लेकर के काम शुरू करेंगे, ठीक है। और ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है, मैं बताऊंगा कैसे कि आपके लिए ऑलरेडी एक डेडिकेटेड बैच यहां पर मिल गया है, वो कैसे मिला है वो मैं बता देता हूं, अभी थोड़ी देर से बता देता हूं आपको किस तरीके से मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पर जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है, तो वैकेंसीज रिजर्वेशन के बेसिस पे क्वालिफाइंग क्राइटेरिया आपका रहेगा यूआर और ईडब्ल्यूएस में कितना, 30% इन ईच पार्ट वन पार्ट टू, मतलब सेक्शनल कट ऑफ रखा गया है पार्ट वन एंड पार्ट टू का, एंड मिनिमम 40% जो निकल करके आना है वो एग्रीगेट के बेसिस पे लाना है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा अदर रिजर्व वैकेंसीज के लिए अगर हम देखेंगे तो 25% in part one and part two बोला गया है, एंड 30% जो बोला गया है मिनिमम एग्रीगेट बोला गया है आपका किसमें, अगर हम बात करें ओवरऑल बोला गया है यहाँ पर, तो इतने मिनिमम मार्क्स आपको रिक्वायर्ड होंगे। मिनिमम मार्क्स का मतलब है कि आपका मेरिट लिस्ट में आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरिट के लिए हायर नंबर भी आपको चाहिए पड़ सकते हैं, बट यहां पर इतना ऐसा बोला गया है। अब मैं बात करूंगा यहां पर फाइनल मेरिट की, तो फाइनल मेरिट जो होगा वो केवल केवल आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के बेसिस पे होगा। उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, तो मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए आप पहले ही यहां से हेल्थ सेक्शन में जाकर के इसके क्राइटेरिया चेक कर सकते हैं, सो that आपको पता चल जाएगा कि whether you are eligible for that particular eyesight and all that. So आपको ये सारी चीजें पता चल जाएंगी। ये तो हुई भैया आपके एग्जाम पैटर्न की बात। तो स्ट्रेटजी जो होगी वो काफी हाई होगी, एसएससी से थोड़ा सा ऊपर जाना पड़ेगा हमें, थोड़ा सा ऊपर सोचना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि दो घंटे में 170 क्वेश्चंस हमें यहाँ पर क्रैक करने हैं। अब बात आती है सर टेक्निकल के सिलेबस के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लें क्या। तो टेक्निकल के जब हम टेक्स्ट बुक की साइट पे जाते हैं यहाँ पर, तो टेक्निकल के सिलेबस के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन यहाँ पर मैं करना चाहूंगा कि देखिएगा सिविल में जो यहाँ पर सब्जेक्ट्स रहेंगे, मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन रहेगा, हम बात करेंगे यहाँ पर solid mechanics and structure analysis रहने वाला है, कंक्रीट टेक्नोलॉजी रहने वाला है, रेनफोर्स कंक्रीट स्ट्रक्चर है, साथ ही साथ स्टील स्ट्रक्चर है, पीएससी हम बात करते हैं प्री स्ट्रेस कंक्रीट स्ट्रक्चर है, fluid mechanics, hydrology and water resource engineering, hydraulic structures भी यहां पर बोला गया है, soil mechanics and foundation engineering, transportation engineering, मतलब कंप्लीट ट्रांसपोर्टेशन में हाईवे, रेलवे और एयरपोर्ट हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि स्पेसिफिकली जो यहां पर स्पेसिफिक करके नहीं दिया गया है कि हाईवे है या रेलवे है कि क्या है। Environment engineering, surveying, bridge engineering भी यहां पर इंक्लूड किया गया है। तो कुछ सब्जेक्ट्स यहां पर एसएससी से ज्यादा है, ठीक है। Estimation, costing and specification, construction and project management, तो अगर हम बात करें सीपीएम पेन पार्ट और एस्टिमेशन का जो पार्ट है तो वो टोटल पार्ट यहां पर लिया गया है जो यहां पर बोला गया है। और एनवायरमेंटल स्टडीज मतलब जनरल स्टडीज की बात करते हैं, एनवायरमेंटल स्टडीज की बात करते हैं, ये सारी की सारी चीजें हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो एक थोड़ा सा एसएससी के कंपैरिजन में अगर देखें सिलेबस थोड़ा सा हाई है, ब्रिज इंजीनियरिंग जैसे यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, एनवायरमेंटल स्टडीज यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, तो ये जो पार्ट है वो हमारे यहाँ पर बहुत ज्यादा एम्फेसिस करते हैं कि इन पार्ट से भी हमें क्वेश्चंस देखने हैं, तो थोड़ा सा डिफरेंट हमें स्ट्रक्चर लेकर के चलना पड़ेगा। तो इसके लिए यार एक बेस्ट तरीका बता रहा हूं आपको कि बेस्ट तरीका क्या है। जैसे ही आप मेरे किसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाते हैं, सेम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जाएंगे तो सबसे पहले तो मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहां से आप मेरे से बात कर सकते हैं, वैभव सर टेलीग्राम चैनल, यहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप सर्च करिएगा वैभव सर सुपर कोचिंग, ठीक है। और उसके बाद ae je की लिंक पर जैसे ही क्लिक करते हैं, सिविल वाले स्टूडेंट सिविल की लिंक पर क्लिक करते हैं तो यहां पर देखेंगे आपको एक कंप्लीटली बैच मिल रहा है और अभी फोर्टीन ऑफ सितंबर तक आपका चल रहा है सेल, ठीक है। तो सेल में आपको डिस्काउंट मिल रहा है, जो 4600 का ऑलरेडी कोर्स होता है ना, वो अभी आपको मिल रहा है 3464 रुपीज में, मतलब बहुत कम दाम पे, और ईएमआई पर भी अवेलेबल है, टू ईएमआई के अंदर भी आप इसको पे कर सकते हैं। तो यहां पर pgcil diploma trainee का डेडिकेटेडली बैच भी आपको मिल जाएगा, साथ ही साथ एसएससी मिलेगा, आरआरबी का बैच मिलेगा, अगर डीडीए की प्रिपरेशन है तो वो भी मिलेगा आपको, और भी कई सारे यहाँ पर non technical state specific GK सारी चीजें मिलेगी। इस बैच के अंदर आपको डेडिकेटली हम बात करते हैं हमारी टीम द्वारा पूरे के पूरा ऑनगोइंग बैच मिल रहा है, यहाँ पर कंप्लीट प्रिपरेशन कोर्स है और यहाँ पर civil doubt and PYQ discussion live classes भी यहाँ पर आपको मिल रही हैं। तो सिविल अगर हम बात करते हैं डाउट्स एंड पीवाईक्यू डिस्कशंस की भी क्लासेस मिल रही हैं, मतलब यहाँ पर questions practice and all that, previous year question and all that की क्लासेस मिल रही हैं, जो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल निकल करके आएंगी, ठीक है। तो साथ ही साथ मैं बात करूंगा यहाँ पर एक मेरी पर्सनल मेंटरशिप के साथ साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पर निम्बस लर्निंग और स्वेट अकेडमी के कंटेंट एंड लेक्चर्स भी आपको मिलेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर मिलेगा नौ सौ से ज्यादा लाइव अगर हम बात करें करंट अफेयर्स, जो कि हमारे daily day to day life में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब इसका नॉन टेक वाला पार्ट भी देखो, यहाँ पर नॉन टेक वाला पार्ट भी अगर हम देखें तो आपको यहाँ पर आरआरबी कोर्स के अंदर या एसएससी कोर्स के अंदर नॉन टेक वाला लाइव क्लासेस मिल जाएंगे, जो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल करेंगे यहाँ पर इन सभी केसेस में भी, ठीक है। और जल्दी ही नॉन टेक वाला पार्ट भी यहाँ आपको मिलेगा। नेक्स्ट मैं बात करूंगा यहाँ पर क्या होगा, आपको कोर्सेज के साथ साथ मिलेगी टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज लगाना बहुत जरूरी होता है, जब हम एक बार पढ़ लेते हैं तो हमने कितना पढ़ा, क्या समझा, क्या नहीं समझा, ये सारी चीजें जानने की जरूरत होती है। और ये किससे पता चलता है, टेस्ट सीरीज से पता चलता है। तो एसएससी जेई का टेस्ट सीरीज है, आरआरबी का, जेएसएससी का है, ae je का, एचपीसीएल का है, यूपीसीएल का है। हम आके जल्दी ही पीजीसीएल का टेस्ट सीरीज भी यहाँ पर इंक्लूड हो जाएगा और एक दो दिन में हम बात करते हैं यहाँ पर इंक्लूड हो जाएगा। नेक्स्ट मैं बात करूंगा यहाँ पर सिविल और नॉन टेक्निकल के नोट्स मिलेंगे सारे के सारे सब। हम बात करते हैं six plus two one subscription three four six four मत लेना इतने में, एक काम करना, एक यहां पर कोड लगा देना। क्या लगाओगे code? Vaibhav, V A I V H A V. और मैं बोल रहा हूं पीजीसीआईएल मतलब वो जॉब, एक ऐसी जॉब जिसमें तुम्हें सारी सारी सुख सुविधाएं मिलती हैं, बहुत अच्छी जॉब है। हम बात करते हैं यहां पर निकल के तो थ्री टू वन सिक्स में आपको कंप्लीट सब्सक्रिप्शन मिलेगा, कितना सिक्स प्लस टू मंथ और थ्री प्लस वन मंथ की बात करेंगे यहां पर। और अगर तुमने डेडिकेटली तरीके से तैयारी कर ली ना, तो अगर मैं बोल रहा हूं डेडिकेटेडली तरीके से तैयारी कर ली तो इस एग्जाम को क्रैक करना कोई बड़ी बात नहीं होती है, ठीक है। तो वैभव कोड के साथ कर सकते हैं। और अगेन मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, वहां पर आपको मेरे जो सेशंस होते हैं उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी।
और अगर कोई इश्यूज आता है तो आप मेरे साथ डिस्कशन कर सकते हैं। तो वैभव सर सुपर कोचिंग अपना टेलीग्राम चैनल है, तो फटाफट से मुझे बता दीजिएगा जो भी इश्यूज हैंगे, जो भी आ, आ, जो भी इश्यूज आते हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, वो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। डेफिनेटली उसके रिगार्डिंग मैं दूसरी वीडियो में आपके साथ जुड़ जाऊंगा और उसमें आंसर्स कर दूंगा। Okay guys, so thank you everyone. और 14 सितंबर के पहले ले लो, वरना उसके बाद ये कॉस्ट फिर से बढ़ जाएगी, तो उसके पहले ही एनरोल कर लो। आज ही से डेडिकेटली मन बना लो कि पीजीसीआईएल करना है, ठीक है। चलो, so thank you everyone and love you.